हेलो इपहॉप लिसनर्स, तो कैसे हो आप लोग, तो आज की सगेंड वीडियो में स्वागते आप लोग का, तो सबसे पहले बात कर लैते रफ़तार के बारे में, तो जैसे कि रफ़तार ने अपने ट्रैक्स की डेट्स अनाउंस कर दिया, तो उन डेट्स को लेके काफी confusion है के बीच में तो कौन सा ट्रैक कब रिलीज हो रहा है और कितने ट्रैक्स हा रहा है यह मैं आप लोग को बता देता हूं तो पहला गाना जो कि एक कमर्शल ट्रैक है और उसका निमे घणा का सूटी जो की 11 नवंबर को देखने को मिलेगा सुबह 11 बजे दूसरा गाना जो है उस के लिए सबसे ज़्यादा excited हो आप लोग नीचे comments में बताना तो अब बात कर लेते हैं डिवाइन के बारे में तो डिवाइन जो है वो अपनी third album के साथ ready है और हो सकता है इसी साल में उनकी album की announcement हो जाए तो डिवाइन जो है कुछ ऐसी story डालते है album mode तो अब बात कर लेते है MC Him और शारूल के बारे में तो MC Him और शारूल का जो track आने वाला है हसल है उसका trailer out हो चुका है तो आप लोग ये check कर सकते हो और complete track जो है वो ninth को देखने को मिलेगा तो अब बात कर लेते रागा के बारे में तो रागा जो है वो कुछ ऐसी story डालते है I do not promote my shit through meme pages और get paid reaction on my tracks by reaction channels am I doing it wrong ये भी सीखना था क्या तो indirectly उन्होंने या पर काफी rappers के बारे में बात करी है तो अब बात कर लेते kit shot के बारे में तो universal music की तरफ से gift देखने को मिला है जो की है kit shot के लिए और ये दिवाली gift है तो अब बात कर लेते हने सिंग के बारे में तो हने सिंग जो है वो बक्चोदी नहीं let's make 15th November special birthday banger on way get ready for underground commercial तो कल मेंक का भी एक track देखने को मिलने वाला है 15th November को तो अब बात कर लेते मॉब डी के बारे में तो मॉब डी जो है वो भी अपना एक track लाने वाले उनकी वरदान EP में से जो की 2nd December को drop होगा तो अब बात कर लेते दव बेबी के बा तो इसे के साथ मिलता हूँ आप लोगों से अब नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई